क्या PUBG Mobile India में फिर से आ गया? आपने सुना होगा कि बहुत सारे डिवाइसेस पर PUBG Mobile बिना वीपीएन के चल रहा है और इससे कुछ लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि शायद गेम वापस आने वाला है। And in the other hand PUBG Mobile Lite में भी बहुत सारे चेंजेस देखने को मिल रहे हैं, वो गेम बिना वीपीएन के भी चल रहा है। तो BGMI अगर इंडिया में आ गया तो क्या डेटा ट्रांसफर हम कर पाएंगे फिर से BGMI के ऊपर, और अगर आने वाला है तो फिर कब आने वाला है? ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के मन में होंगे, लेकिन क्या ये सच में पॉसिबल है? आज हम डिटेल में देखेंगे कि क्यों BGMI को रिप्लेस करना PUBG Mobile के लिए इतना आसान नहीं है। हम डिस्कस करेंगे data privacy, investment, legal hurdles और टेक्निकल ग्लिचेस के बारे में जो PUBG Mobile को वापस आने में रोक सकता है। तो अगर आपको भी कंफ्यूजन है कि PUBG Mobile वापस आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो ये वाली वीडियो देखने के बाद पूरी कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगी। और अगर इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ से ज़्यादा डिटेल कंटेंट आपको कहीं और नहीं मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं PUBG Mobile के बिना वीपीएन के चलने के बारे में। सो, PUBG Mobile कुछ डिवाइसेस में बिना वीपीएन के चलता हुआ दिख रहा है एंड साथ में PUBG Mobile Lite भी बिना वीपीएन के चल रहा है। बिना वीपीएन के गेम चलने के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि गेम अनबैन होने वाला है। बिना वीपीएन के गेम क्यों चल रहा है, इसके पीछे कुछ रीजंस हो सकते हैं, जैसे कि सर्वर कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस। कभी कभी डेवलपर्स ट्वीक करते हैं सर्वर सेटिंग्स को और गेम टेम्परेली एक्सेस कर पाते हैं लोग कुछ रीजन्स में, तो ये कोई अनइंटेंडेड ग्लिच हो सकता है या कोई बैकएंड की टेस्टिंग फेज का पार्ट हो सकता है, तो इसको हम ऑफिशियल अनबैनिंग नहीं कह सकते। और ये भी हो सकता है जो अभी लेटेस्ट अपडेट आया है अपना 3.4 का PUBG Mobile में, उसके बाद ही ये चीज़ें हो गई हों, जो कि टेम्परेली शायद हो सकता है बिना वीपीएन के गेम चल रहा हो, लेकिन फुल टाइम मेरे हिसाब से तो नहीं चलेगा। बिना वीपीएन के गेम चल सकता है, इसका मतलब ये नहीं है कि गेम अनबैन हो रहा हो। और ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं जो कि गेम बैन हो गया हो या ऐप बैन हो गया हो एंड उसके बाद भी वो बिना वीपीएन के चल जा रहा हो। कुछ सोर्सेस का कहना है कि क्राफ्टन और इंडियन अथॉरिटीज के बीच डिस्कशन चल रहा है और एक नई एग्रीमेंट के थ्रू PUBG Mobile वापस आ सकता है, तो इसके बारे में आपको आगे बता। अब बात करते हैं PUBG Mobile को रिप्लेस करना BGMI के लिए इतना सिंपल क्यों नहीं है। क्राफ्टन ने BGMI के लॉन्च के टाइम पर सिग्निफिकेंट इन्वेस्टमेंट किया है। इसमें game development, marketing, e sports tournament और लोकल सर्वर इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्लूड है। BGMI का ऑलरेडी एक स्ट्रॉन्ग प्लेयर बेस है और ई स्पोर्ट्स इकोसिस्टम ग्रो हो रहा है। BGMI टूर्नामेंट्स रेगुलरली कंडक्ट किए जा रहा है, जो कि इंडियन GAMING कम्युनिटी में वेल एस्टेब्लिश्ड। BGMI की हालत बहुत ज़्यादा खराब है, बट स्टिल हम इसी को एस्टेब्लिश गेम मानेंगे क्योंकि PUBG Mobile तो हमारे इंडिया में है नहीं, तो यही एक गेम है जो कि हम लोग खेलते हैं। PUBG Mobile को डेटा प्राइवेसी इश्यूज की वजह से बैन किया गया था। गवर्नमेंट ने ये बैन लगा के क्लियर किया था कि डेटा प्रोटेक्शन के बिना कोई भी ऐप इंडिया में ऑपरेट नहीं कर सकता। PUBG Mobile ने अभी तक अपने सर्वर्स को इंडिया के रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग चेंज नहीं किया है। डेटा लोकलाइजेशन और प्रोटेक्शन के मेजर्स को इम्प्रूवमेंट करना ज़रूरी है, जो अब तक PUBG Mobile ने नहीं किया। तो अगर BGMI ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड है, वो गेम चल रहा है इंडिया के अंदर, अच्छी इन्वेस्टमेंट कर चुका है क्राफ्टन, ऑलमोस्ट सारे प्लेयर्स PUBG Mobile ग्लोबल से अपनी आईडी को BGMI के ऊपर ट्रांसफर कर चुके हैं और जो PUBG लवर्स थे वो सारे BGMI के ऊपर ऑलरेडी शिफ्ट हो चुके हैं। तो अब क्या सेंस बनता है कि PUBG Mobile अगर आ गया तो फिर वापस से उस पर शिफ्ट हो जाएंगे। एक एंगल से हम देख सकते हैं कि PUBG Mobile का ऑप्टिमाइजेशन BGMI से बहुत ज़्यादा है। जो इंडिया का गेमर बेस है जो BGMI को पसंद करता है या PUBG Mobile को पसंद करता है, तो वो डेफिनेटली PUBG Mobile पे शिफ्ट होना चाहेगा। बट यहाँ पे तीन लोगों का ओपिनियन मैटर करता है, सिर्फ आप लोगों का नहीं।
अगर हम यूज़र्स हैं तो यहाँ पे गवर्नमेंट भी है एंड साथ में जो टीम है जिसने गेम को लॉन्च किया है वो भी। तो तीनों के एस्पेक्ट्स को देखकर ही गेम लॉन्च किया जाएगा। तो सबसे पहले गवर्नमेंट का एस्पेक्ट देखेंगे तो गवर्नमेंट का एक ही कंसर्न है कि जो डेटा प्राइवेसी इश्यूज हैं वो नहीं होने चाहिए किसी भी ऐप के ऊपर। यही रीजन से PUBG Mobile बैन हुआ था क्योंकि वो कंप्लाई नहीं करता था और अब भी नहीं करता है। तो गवर्नमेंट अब भी नहीं चाहेगी कि PUBG Mobile India में वापस आए। यूजर्स चाहते हैं PUBG Mobile वापस आए, गवर्नमेंट चाहती है कि जो सर्वर्स है वो इंडिया पे ही होने चाहिए। और अगर हम गेम की बात करें तो गेम भी नहीं चाहेगा कि PUBG Mobile वापस आए इंडिया में, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हो चुकी है BGMI के ऊपर। एंड अब फिर से BGMI को PUBG Mobile में ट्रांसफर करना बहुत बड़ा चैलेंज होगा और कोई सेंस भी नहीं बनाता है because दोनों सेम गेम है। क्राफ्टन ऑलरेडी अच्छा अर्न कर रहा है इंडिया से, तो PUBG Mobile को वापस लाने की जरूरत ही किधर है? जरूरत सिर्फ यूजर्स को है because game अच्छा नहीं चल रहा अपना BGMI. और एक रियलिटी ये है, अगर BGMI जिस दिन अच्छा चलने लग जाएगा उस दिन आप भी कोई कंप्लेन नहीं करोगे। एंड हाँ, PUBG Mobile से बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि हमारा जो ई स्पोर्ट्स है वो इंटरनेशनली जा सकता है, बट अभी के लिए दो पार्टीज़ की तरफ से नो है, गेम एंड गवर्नमेंट, और सिर्फ यूजर्स की तरफ से येस है। अब गेम तो उन्हीं के हाथ में है, वो दोनों ही कंट्रोल कर सकते हैं, तो दोनों के लिए ही ये मैटर अनफेवरेबल है। तो PUBG Mobile को वापस लाकर कोई सेंस नहीं। और यहीं पे अगर PUBG Mobile Lite की बात करूं, PUBG Mobile Lite का कोई भी इंडियन वर्जन नहीं है, तो सेम चीज़ है, जब तक गवर्नमेंट एग्री नहीं करती उनके डेटा प्राइवेसी इशूज़ को, गेम नहीं आ सकता। हो सकता है चल जाए बिना वीपीएन के, बट ऑफिशियली आपको वो देखने को नहीं मिलेगा। और अगर आपका PUBG Mobile Lite चल रहा है तो ये भी हो सकता है कोई लूप होल हो जिसके थ्रू PUBG Mobile Lite वाले जो डेवलपर्स हैं उन लोगों ने एक्सेस करा दिया हो इंडिया के अंदर। बट अगर ये चीज़ होती है तो ऑफिशियली आपको बताया जाएगा। और हाँ, एक और न्यूज़ आर्टिकल देखा था जहाँ पे इंडिया एंड चाइना के कनेक्शन के बारे में लिखा था, जो कि सही होने जा रहे हैं एंड इसका इम्पैक्ट ऐप्स जो भी बैंड है उन पे पड़ सकता है और साथ में GAMING इंडस्ट्री पे पड़ सकता है। तो यहाँ पे स्पेसिफिकली BGMI या PUBG Mobile की बात नहीं करी गई, इस वजह से इस पॉइंट को मैंने प्राइमरली नहीं रखा। बट अगर ऐसा हो रहा है कि चाइना के साथ कनेक्शन अच्छे हो रहे हैं और हम अपना डेटा उनको देते रहेंगे तो ज़रूर गेम वापस आ सकता है, बट मेरे ख्याल से नहीं आएगा क्योंकि गेम ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड हो चुका है, तो PUBG Mobile का कोई मतलब नहीं बनता, दो दो गेम चलेंगे। और मान लो कि PUBG Mobile India में अनबैन हो भी जाता है, आ जाता है, तो BGMI भी चलेगा because उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, वो बैन तो होगा नहीं, तो दोनों गेम चलते रहेंगे। तो अब डेटा ट्रांसफ़र का क्या होगा? ये चीज़ इम्पॉसिबल है कि आप यहाँ से इंडिया के डेटा को किसी और सर्वर पे जाके डाल, क्योंकि मेन इशू तो यही था जब PUBG Mobile बैन हुआ था, PUBG Mobile से BGMI के अंदर तो डेटा आ सकता था बट इंडिया से बाहर डेटा नहीं जा सकता। तो PUBG Mobile अगर आ भी जाता है तो आपको बिना आईडी के उसके ऊपर खेलना पड़ेगा या न्यू आईडी बनानी पड़ेगी। बट ये चीज़ें अजीब नहीं लग रही आप लोगों को, मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लेना और वीडियो को लाइक भी करना। अब बात करते हैं कि क्या ये Rumors सच हैं या फिर बस स्पेकुलेशन। यहाँ कुछ फैक्टर्स हैं जो आपको कंसिडर करने चाहिए। लैक ऑफ ऑफिशियल कंफर्मेशन, आज तक PUBG Mobile के वापस आने का ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया है। जो भी Rumors हैं वो मोस्टली सोशल मीडिया और अनवेरीफाइड सोर्सेज से आ रहे हैं। Technical glitches versus policy change, जो टेम्परेरी एक्सेस रिपोर्ट हुई है वो टेक्निकल ग्लिचेस भी हो सकती है। गेम और ऐप सर्वर्स को अपडेट किया जाता है और टेम्परेरी एक्सेस ग्लिचेस की वजह से ये हो सकता है।
ना कि किसी पॉलिसी चेंज की वजह से। जैसे आपके फ़ोन पे सॉफ्टवेयर अपडेट के दौरान टेम्परेरी बग्स आते हैं, वैसे ही ये टेक्निकल ग्लिच भी हो सकता है।
जैसे
और अगर BGMI हमारा आज की डेट में इतना अच्छा चल रहा होता जितना PUBG Mobile चलता है, तो शायद PUBG Mobile को आप लोग भूल भी गए होते, क्योंकि दोनों गेम सेम है तो आप उसकी तरफ देखोगे क्यों। जैसे कि PUBG Mobile and PUBG Mobile के दोनों ही गेम ऑलमोस्ट सेम है, तो यहाँ पे कोई भी कंपटीशन वगैरह नहीं है।
के आर
बट यहीं पे अगर हम BGMI की बात करें, BGMI में इतने सारे ग्लिचेस हैं, वो बताने की जरूरत नहीं है मुझे। कमेंट सेक्शन में आप लोग अपने अपने ग्लिचेस लिख देना जो आप लोगों के साथ होते रहते हैं डेली। तो इतने सारे ग्लिचेस BGMI के ऊपर हैं, सर्वर इशूज़ हैं, तो उसके चलते हमको चाहिए एक अच्छा गेम जो कि PUBG Mobile जैसा हो या PUBG Mobile ही हो। बट ऐसा भी तो हो सकता है कि BGMI ही सही हो जाए, कुछ टाइम बाद हो सकता है कि BGMI बिल्कुल परफेक्ट चलने लग जाए PUBG Mobile की तरह, तब आपको PUBG Mobile की नीड then नहीं होगी। तो ये जो Rumors होते हैं ना, इनको मत देखा करो, बाकी अपना जो कॉमन सेंस है उसको लगाया करो कि PUBG Mobile बैन हुआ था तो किस लिए हुआ था, क्या वो चीज़ अब कंप्लाई करता है या फिर नहीं। अगर करता है तो फिर आ जाना चाहिए, लेकिन अभी तक तो ऐसा कोई न्यूज़ नहीं है कि PUBG Mobile सारे जो लीगल चीज़ें हैं उनको कंप्लाई करता है। जो भी लीगल रिक्वायरमेंट्स है वो अगर पूरा करता है PUBG Mobile, then वो इंडिया पे तब आ पाएगा जब पब्लिशर चाहता हो। और पब्लिशर चाहेगा क्यों, ऑलरेडी क्राफ्टन का एक और गेम चल रहा है इंडिया में। PUBG Mobile को अनबैन करके कोई प्रॉफिट नहीं होगा, ऑलरेडी जो प्रॉफिट है वो BGMI के पास जा रहा है। तो अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बिकॉज आपके लिए ऐसा ही कंटेंट इस चैनल के ऊपर आते रहता है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप लोगों के साथ क्या क्या ग्लिचेस चल रहे हैं BGMI के ऊपर। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।